देखिए Curies law क्या होता है? क्यूरी का नियम पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस और फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस। देखो डाईमैग्नेटिक के लिए किसी ने कोई नियम नहीं बनाया। अरे जो विरोध करे हमारा, काहे को उसको नियम बनाए हम, हैं? हम मैग्नेटिक फील्ड हैं, तुम वहीं बैठो जी घुसो, जाओ अपना काम करो जा करके। तो उनके लिए कोई नियम नहीं बनाया गया, उनको किनारे कर दिया गया। ठीक है, ये कहा गया, देखिए <clears throat> for paramagnetic substance, for paramagnetic substance, magnetic substance, substances, paramagnetic substance कौन होते हैं? जिनके पास अपना खुद का मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट होता है, खुद का होता है। ठीक है, मतलब भाई उसके जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो अन, कुछ इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड होते हैं और वो अपना रोटेट करते हैं, वो एक करंट लूप बनाते हैं और करंट लूप की वजह से एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होता है। लेकिन ओवरऑल जो ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ओवरऑल अगर देखें तो रैंडम मोशन करते हैं, किसी एटम का किधर जा रहा है, किसी एटम का किधर जा रहा है। भाई अगर आपने एक मोल भी लिया तो उसमें ten to power twenty three atoms होते हैं ना, तो नेट मैग्नेटिक मोमेंट क्या होता है? जीरो होता है। लेकिन इंडिविजुअल एटम का मैग्नेटिक मोमेंट होता है जो कि डाई मैग्नेट में नहीं होता था। ठीक है, जब हमने, हम इसको मैग्नेटिक फील्ड में रख देते हैं, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में, तो जितने भी अनअलाइंड या जो रैंडम मोशन वाले जो मैग, जो मैग्नेटिक डायपोल थे या इलेक्ट्रॉन्स थे वो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में अलाइन हो गए थे। ठीक है, तो हमने देखा कि उसका जो जब अलाइन हो गए तो क्या बन गया? मैग्नेट बन गया। उसे कहा गया इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन, भाई कितना इंटेंसिटी उसकी है मैग्नेटाइजेशन की। ठीक है, तो यहाँ देखा गया कि इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन किस पर डिपेंड करता है, तो बोले भैया देखो जितना आप मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करोगे उस पर डिपेंड करेगा। और मैग्नेटिक फील्ड क्या अप्लाई किया? एच, तो ये एच पर डिपेंड करता है। एच बताया था ना मैं, क्या होता है, किसी भी सोलेनाइड में अगर I current flow रही है और N is the number of turns per unit length, तो कितना मैग्नेटिक फील्ड उसमें बनता है? एन आई, इतना बनता है, इतना अवेलेबल है। वो अलग की बात है कि मीडियम में आपको इतना मिलता नहीं है, कम हो जाता है। अच्छा, फिर हमने क्या किया, ये पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस का टेम्परेचर बढ़ाया। टेम्परेचर बढ़ाने से क्या होता है, जो कोलिजन ऑफ इलेक्ट्रॉन या, या मोशन ऑफ जो एटम्स होता है वो थोड़ा सा रैंडम हो जाता है। तो जब रैंडम हो जाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड लो हो जाएगा। तो it is inversely proportional to the absolute temperature. ठीक है, तो यानी कि कहेंगे for magnetic substances the intensity of magnetization, कहीं कहीं कैपिटल एम लिखा जाता है, कहीं कहीं पर आई लिखा जाता है, कंफ्यूज मत होइएगा, लैंग्वेज देखिएगा कहीं क्या रहा है। That is proportional to the, uh, H, H बोले तो Magnetic intensity, magnetic field intensity, उस मैग्नेटिक फील्ड की कितनी इंटेंसिटी है, and it is inversely proportional to the absolute temperature, ठीक है। तो जब हम m इज इक्वल टू लिखते हैं तो एक कांस्टेंट आता है C into H upon T. तो ये आपका क्यूरी का नियम है according to for the paramagnetic substance. और C यहाँ पर कांस्टेंट है, ये Curie's कांस्टेंट है, Curie's कांस्टेंट है, ठीक है। अब देखो ध्यान से, थोड़ा सा इसको और बढ़ाया गया, H को कहाँ ले आया गया, M के नीचे, M अपान H कर दिया गया, तो क्या आ गया, C अपान T। ये क्या है, ससेप्टिबिलिटी काई M, तो chi M is equal to C upon T. तो कहीं कहीं पर आपको Curies law में ये कहानी नहीं बनेगी, कहीं कहीं पर डायरेक्ट किस, किसकी बात की जाएगी, ससेप्टिबिलिटी की। वो कहेंगे किसी भी पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस की जो ससेप्टिबिलिटी होती है that is inversely proportional to the absolute temperature. Direct वो यही दे देते हैं कि chi M is proportionate one upon T, कहीं कहीं ये दिया होता है, तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। अब जरा देखिए, अगर हम यहाँ पर ससेप्टिबिलिटी और उसके बीच में ग्राफ खींचे तो ग्राफ कैसे था, ससेप्टिबिलिटी और टेम्परेचर के बीच में, टेम्परेचर और ससेप्टिबिलिटी के बीच में ये ग्राफ था ना, याद है ना। तो ये तो आपका Curie's law for the paramagnetic substance है, नोट करिए इसको। अब देखो ये तो क्यूरी ने नियम दिया किसके लिए, पैरामैग्नेटिक के लिए, लेकिन फेरोमैग्नेटिक का कंसेप्ट दूसरा था। तो ये क्यूरी के साथ मिलकर के एक वीस साहब थे, उन्होंने मिलकर के थोड़ा सा इसके बारे में अध्ययन किया। इसको मॉडिफाइड Curies law भी कहते हैं और इसको Curie-Weiss law भी कहते हैं। मतलब इसको मॉडिफाइड, मॉडिफाइड Curies law कहते हैं। अब अकेले तो मॉडिफाई करेंगे नहीं, मॉडिफाई का मतलब क्या, वही चीज़ तो आपने बनाई, किसी और ने किसी हेल्प से बनाई होगी। इसको Curie-Weiss law, W E I double S, W E I double S, Weiss law. जरा समझिएगा, लॉ वही है जो पीछे आप पढ़ चुके हैं, थोड़ा अंतर है केवल। देखो ध्यान से, ये है for ferromagnetic substance, for ferromagnetic substance, इनके लिए ये लॉ बनाया गया। समझिए ये है क्या, देखो ध्यान से। <clears throat> आप जानते हैं किसी भी सब्सटेंस का एक खुद का टेम्परेचर होता है, खुद का टेम्परेचर मतलब रूम टेम्परेचर, ठीक है। अब देखिए इसमें देखा यह गया कि जो फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस होते हैं उनके अंदर डोमेन होते हैं, इस प्रकार से डोमेन होते हैं, ऐसे डोमेन होते हैं, और हर एक डोमेन में जो एटम का अलाइनमेंट होता है वो एक जैसा होता है, ठीक है।
माने ये ऐसे हो गया, कैसे भी हो सकता है मतलब, लेकिन उस डोमेन में अलाइनमेंट एक जैसा रहेगा, ठीक है। अब हमने इसका टेम्परेचर बढ़ाया तो ये अलाइनमेंट ब्रेक होगा जरूरी नहीं है। देखिए तो देखिए ये रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ है, एक मिनट, रूम टेम्परेचर बोले तो कोई भी टेम्परेचर हो सकता है उसमें। अब हमने इसका टेम्परेचर बढ़ाया, हमने इसका टेम्परेचर बढ़ाया, जब बढ़ाया तो इनके जो ये डोमेन थे इनमें थोड़ा हलचल हुई, तो कुछ डोमेन के एलिमेंट डिस्टर्ब हुए, ठीक है। अलग-अलग ग्रुप में थे, किसी ने अबे यार बड़ी गर्मी लग रही है, बोले हमारे यहाँ तो नहीं लग रही है, उधर से धूप आ रही है उनको भी नहीं लग रही, थोड़ी देर बाद लगेगी। तो धीरे धीरे डिस्टर्ब हुए ना, एकदम से डिस्टर्ब नहीं हुए। और एक समय ऐसा आया कि इसके एलिमेंट डिस्टर्ब हो गए सब, यानी फेरो किसमें कन्वर्ट हो गया, पैरा में कन्वर्ट हो गया, ये पैरा में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। उस टेम्परेचर को देखा गया, उसको कहा गया क्यूरीज टेम्परेचर, इसको टीसी लिखा गया। कौन सा टेम्परेचर है, क्यूरीज टेम्परेचर, ठीक है। यानी क्यूरी टेम्परेचर क्या होता है, वो टेम्परेचर जिसके ऊपर फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस किसमें कन्वर्ट हो जाता है, पैरामैग्नेट में, और उसके नीचे वो फेरो रहता है, ठीक है। अब उसके उसके बिल्कुल बराबर पे तब उसमें कन्वर्जन की स्थिति में हो गया है, दैया अब हम पैरा में कन्वर्ट होने जा रहे हैं, बड़ी गर्मी लग रही, जल्दी एसी चलाओ नहीं तो हम, हाँ, हम फेरो से पैरा बने जा रहे हैं। ये स्थिति, ये क्यूरीज टेम्परेचर है। तो ये देखा गया कि अगर बॉडी का टेम्परेचर, सब्सटेंस का temperature greater than Curie's temperature है, भाई देखो जब तक ये फेरोमैग्नेटिक है तब तक तो ससेप्टिबिलिटी टेम्परेचर पर डिपेंड ही नहीं कर रही है, अपने अपने डोमेन अपना अपना राग अपनी अपनी डब्ल्यू बज रही है। जब आप इसको डिस्टर्ब किए, जब टेम्परेचर क्यूरी से ज़्यादा कर दिया, है ना, फेरो किसमें कन्वर्ट हो रहा है, पैरा में, उसमें जो इसकी ससेप्टिबिलिटी होती है वो प्रोपोर्शनेट होती है इस टेम्परेचर डिफरेंस के। जितना ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ाते भाई क्रिटिकल तक, ये जो क्रिटिकल टेम्परेचर कहिए या क्यूरीज टेम्परेचर कहिए, यहाँ तक वो फेरो बना रहेगा, यहाँ से ऊपर वो फेरो कन्वर्ट होना शुरू होगा। ऐसा नहीं कि एकदम से सब ब्रेक हो गए, यहाँ से ऊपर शुरू हुआ कि भाई दो डोमेन टूटे, तीन डोमेन टूटे, चार डोमेन टूटे, सब डोमेन टूट गए, वो एक स्थिति आती होगी। तो उन्होंने कहा ये काई एम होता है, और जब chi M is equal to करेंगे कांस्टेंट सी डैश मान लो, ये भी क्यूरी टेम्परेचर क्यूरीज कांस्टेंट है। तो ये रूल किसके लिए है, फॉर the ferromagnetic substance, जहां टेम्परेचर जो टी है वो ग्रेटर देन किसके है, क्यूरीज टेम्परेचर के <clears throat> ग्रेटर देन है, ठीक है। और सी डैश को भी कांस्टेंट कहते हैं, ये भी एक कांस्टेंट है, ठीक है, नोट करिए इसको।
ये कुछ सब्सटेंस है, मटेरियल है जिनका ये क्यूरी टेम्परेचर दिया। क्यूरी टेम्परेचर तो इस टेम्परेचर पर तक, तक पर नहीं, तक वो क्या रहेगा, फेरिक, उससे नीचे भी वो फेरिक नहीं, क्या कहते हैं, फेरोमैग्नेटिक, और उसके ऊपर वो उसका मैग्नेटिक जो डोमेन है वो टूटना शुरू हो जाएंगे और पैरा बन जाएगा, ठीक है। तो कोबाल्ट का है तेरह सौ चौरानवे केल्विन, आयरन का है अगर एक हज़ार चौबीस लिखा होता तो वन जी बी पढ़ लेते हम, तो अब वन जी बी पढ़ नहीं सकते, <laughs> पढ़ रहे आयरन वन जी बी एक हज़ार तैंतालीस, F E three O four का आठ सौ तिरानवे केल्विन है। केल्विन को डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करिए, क्या करोगे, टू सेवेंटी थ्री, इसमें टू सेवेंटी माइनस करो तो टेम्परेचर हाई फाई होता है। ऐसा नहीं होता है कि आपने हल्का सा लोहे को गर्म कर दिया और उसका मैग्नेटिक फील्ड खत्म हो गया, मतलब काफ़ी कुछ आपको गर्म करना पड़ेगा। भाई आप कितना गर्म कर सकते हो, कुकर में डाल गर्म कर सकते हो, हंड्रेड डिग्री तक गर्म कर सकते हो, दो सौ तक गर्म कर सकते हो, इसके ऊपर थोड़ी कर सकते हो। F E three O four का एट नाइन्टी थ्री, ये सिक्स थर्टी वन, ये गैडोलियम कुछ होता है वो तीन सौ सत्रह होता है, क्या होता है आप जानो, ठीक है। अरे जो भी होता मैं शॉर्ट में काहे लिखूं, और कहीं जियो होता हो, अरे शॉर्टकट के चक्कर में ना पड़िए, इसलिए मैंने कोबाल्ट में नहीं लिखा, क्योंकि मैं कोबाल्ट को लिखता तो हो सकता ऐसे ना लिख करके ऐसे लिखता, और दोनों का मतलब हाँ हाँ हम समझ गए ना, ना वो उतना आता था हमको, लेकिन काहे को केमिस्ट्री की बात करें। तो ये आपका Curie law का पूरा कॉन्सेप्ट है।